अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my another video. आप देख रहे हैं kitchen with kousar और kitchen with kousar में आज बहुत ही जबरदस्त सी
बहुत ही मज़ेदार से चिकन और मटर बनने लगे हैं और रेसिपी एंड तक देखिएगा।
सबसे पहले दुआ है अल्लाह ताला आपको खुश आबाद रखे, खुश खुर्रम रखे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिलता रहे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाएंगे मटर और चिकन। मटर और चिकन बनाने के लिए एक कप में ऑयल डाल दूंगी कढ़ाई में, और कढ़ाई में ऑयल डालने के बाद मैंने दो प्याज काटे थे बड़े वाले और इसको मैं डाल दूंगी और इसको फ्राई कर लेंगे इतना कि इसका हल्का सा लाल रंग आ जाए। और जब लाल रंग आ जाएगा तो इसको मैं पेस्ट बना लूँगी ग्राइंडर में डाल के। तो मैं आपको पेस्ट बना के दिखाऊँगी। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ और मैंने निकाल लिया था। और मसाले हम डाल देंगे इसके अंदर। धनिया पाउडर डाल देंगे वन टेबल स्पून भर के, नमक हस्बे ज़रूरत और वन टीस्पून ये हल्दी पाउडर और सुर्ख मिर्च लिए वन टेबल स्पून, काली मिर्च का पाउडर वन टीस्पून और गरम मसाला वन टीस्पून, एक बड़ी इलायची ली है, एक दालचीनी का पीस लिए है, वन टेबल स्पून हमने ज़ीरा लिया सफ़ेद वाला। तो ये सब मसाले हम ऑयल में डाल देंगे और साथ में पानी डाल देंगे ताकि ये जले ना। तो थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे और मसालों को हम पका लेंगे सिर्फ चंद सेकंड के लिए। तो जैसे ही मसाले पक जाएंगे तो इसमें मैं डाल के आपको दिखाऊंगी। सबसे पहले मैंने क्या लिया है, टमाटर मैंने ग्राइंड कर लिए थे ढाई सौ ग्राम, तो इसमें डाल देंगे। और इसमें डाल देंगे अब जो मैंने आपको बताया था प्याज ग्राइंड करने के लिए रखा है, तो प्याज हमारा ग्राइंड हो चुका था और ये सारा प्याज इसमें डाल देंगे और फिर से इसको मिक्स करेंगे। और मैंने चिकन भी धो लिया था और मटर छील के धो लिए थे और दोनों मैंने पाँच पाँच सौ ग्राम लिए थे, यानी कि आधा आधा किलो। तो ये देखें मैंने चिकन और मटर दोनों एक ही बाउल में रख लिए थे और साथ में ये दोनों हमने डालने हैं क्योंकि इनकी जो टाइमिंग है गलने की सेम टाइमिंग है, तो दोनों एक साथ हम डाल देंगे। तो ये डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे पानी। अगर ज़रूरत है तो आप पानी डाल दें, अगर नहीं ज़रूरत तो आप नहीं डालें। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी ताकि ये थोड़ा सा पक जाए और इसको मैं पानी डाल के पाँच मिनट के लिए कवर कर दूंगी क्योंकि अभी इसमें एक चीज़ ज़्यादा बाकी है। तो कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए। तो मिलते हैं पाँच मिनट बाद। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे लहसुन पिसा हुआ। लहसुन पिसा हुआ हम डालते हैं भुनाई के टाइम ताकि इसकी अच्छी सी खुशबू आए और जायका भी बेहतरीन बनता है। तो ये तकरीबन आधा गल चुका है और ये देखें अब लहसुन डाल दिया मैंने पिसा हुआ वन टेबल स्पून और इसको मिक्स करेंगे। और इसको मिक्स करने के बाद इसमें अगर पानी की ज़रूरत है तो हम पानी डाल देंगे और इसको कवर कर दूंगी मैं दस मिनट के लिए। और दस मिनट हो चुके हैं और देखें क्या ज़बरदस्त सा ये रेडी हुआ है। अभी थोड़ी सी इसकी हमने भुनाई करनी है बस, बस चंद सेकंड के लिए। पानी भी तकरीबन इसका खुश्क हो गया है और थोड़ा सा इसको चमचा चला के हम भुनाई कर लेंगे। अगर ज़्यादा पानी होता तो इसमें ज़्यादा टाइम लगता भुनाई करने में, तो हमने पानी बिल्कुल हिसाब का रखा था, इसलिए हमने इसकी भुनाई भी तकरीबन कर लेनी है। और देखें ऑयल ऊपर आ गया है तो तकरीबन भुनाई इसकी हो चुकी है। तो जैसे ही इसकी भुनाई होगी इसमें हम डाल देंगे पानी, यानी कि शोरबा जितना भी हमें चाहिए।
यानी कि पतला या गाढ़ा जितना भी। तो थोड़ा सा मैं इसमें पहले पानी डालूँगी, ये डेढ़ गिलास के करीब, और चेक कर लेते हैं, अगर ज़रूरत होगी तो मैं और डाल दूँगी। तो इसको मिक्स करने के बाद मैंने चेक किया है कि अभी थोड़े से और की ज़रूरत है, क्योंकि हमने बाद में और पकाना है इसको। तो ये मैंने आधा गिलास और डाल दिया, यानी कि दो गिलास डाल दिए हैं। तो इसको मिक्स करने के बाद इसको मैं कवर कर दूँगी दस मिनट के लिए, ताकि अच्छे से मसाले और ये पानी जो डाला है पक जाए। तो मिलते हैं दस मिनट बाद। और थोड़ी सी पहले मिर्चें डाल दूँ दो तीन, और थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ है वो भी डाल दूँ। इनकी अलग ही एक खुशबू आती है सालन में और बहुत बेहतरीन बनता है। तो मिलते हैं दस मिनट बाद। और दस मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छा सा हमारा सालन रेडी हो गया है चिकन और मटर का। तो मैं आपको दिखाऊं, ये देखें क्या ज़बरदस्त इसका शोरबा बना है, क्या लजीज मज़ेदार सा। तो इसको मैं अब कर लूँगी थोड़ा सा धनिया डाल के डिश आउट। तो ये धनिया डाल दिया है और इसको डिश आउट कर लेते हैं अब। और क्या वीआईपी देखें, ज़बरदस्त सा चिकन और मटर रेडी हो गया है। आप इसको चावलों पे डाल के खाएं, रोटी से खाएं, पराठे से खाएं, बेहद मज़ा आएगा। तो आपने ये ज़रूर ट्राई करना है और फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर करना है। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, दुआ में इजाज़त दें और फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपका ये सालन कैसा बना है। बहुत मज़ेदार है और बहुत ही बेहतरीन है सर्दियों के लिए। तो मिलते हैं नई नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।